Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. So बच्चों, आज हम इस क्लास में आपके जो वेक्टर्स के कुछ मिसलेनियस और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन डाउट रह गए थे, आज उनको हम यहाँ पे सॉल्व करा रहे हैं। तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन नंबर 48 जो आपके बुक का है, ओके, महाराष्ट्र बोर्ड का बुक का क्वेश्चन नंबर, टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन नंबर 48 क्या कह रहा है? इफ इन टेट्राहेड्रन, आप जानते हो टेट्राहेड्रन क्या होता है, है ना? टेट्राहेड्रन जो होता है उसमें इस तरीके से, यहाँ पे मुझे तो सीधे सीधे कार्बन ही याद आता है बेस्ट तरीके से, ठीक है ना, ये ऐसे, तो ये आपके सामने टेट्राहेड्रन आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है ना। तो ये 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 वही बना हुआ है एक्चुअली, है ना। ये देखिए, ये इसके कॉर्नर्स हैं, चार कॉर्नर इसमें हुआ करते हैं। If in a tetrahedron edges of each of the two pair of opposite edges are edges in each of the two pairs of opposite edges. देखो क्या कह रहा है, एजेस मतलब जो एजेस हैं, कौन सी वाली एजेस, जो पेयर ऑफ अपोजिट एजेस हैं, पेयर ऑफ अपोजिट एजेस हैं वो परपेंडिकुलर हैं। मतलब अपोजिट एजेस जो हैं पेयर ऑफ, वो आपस में क्या हैं, परपेंडिकुलर हैं, ठीक है ना।
परपेंडिकुलर हाँ
तो इनका कहना है कि pair of opposite edges perpendicular है। अब देखो ध्यान से, अपोजिट एजेस अगर ओ ए का देखोगे तो क्या बनेगा बेटा, बी सी बनेगा। क्या बनेगा, बी सी बनेगा।
B C
अगर ओ ए का आप अपोजिट एजेस देखोगे तो क्या बनेगा बेटा, बी सी।
B C
तो इनका कहना है कि ओ ए परपेंडिकुलर है बी सी के, और दूसरा कहना है ए बी परपेंडिकुलर है ओ सी के। ए बी किसके परपेंडिकुलर है बेटा, ओ सी के।
O C
Then show that edges in the third pair is also perpendicular. तो कह रहा है कि शो करो जो तीसरा पेयर आपका बन रहा है अपोजिट एजेस का, वो भी परपेंडिकुलर होंगे बाय नेचर, वो भी क्या होंगे, परपेंडिकुलर।
perpendicular
तो चलिए सबसे पहले हम आपकी जो है, पेयर ऑफ एजेस ले लेते हैं। हम्म? तो देखिए हमारे पास let we have a tetrahedron O A B C, then O A B C. तो देखो बेटा ओ ए के साथ जो अपोजिट एजेस बनेगी कौन सी होगी बेटा, B C, clear.
B C हाँ
Then O B के साथ अपने पास में सी ए बन रहा है, O B with this is O B, okay.
C
और ओ बी का <clears throat> जो अपोजिट एज बन रहा है वो क्या बन रहा है बेटा, सी ए बन रहा है। ओ बी का जो अपोजिट एज है सी ए बन रहा है, ठीक है। ये टेट्राहेड्रन है, थोड़ा सा इसमें आपको देखने में दिक्कत हो रही होगी, बट समझना चाहिए आपको। ओ बी आपकी फेस है और इसकी ओ बी की जो अपोजिट एज है वो क्या बन रही है बेटा, सी ए बन रही है, क्लियर है।
क्लियर
सो आई कैन से यहाँ पे ओ बी है और ओ बी की अपोजिट एज सी ए है, और एक मैंने आपको बताई ओ सी की क्या बन जाएगी, ए बी बन जाएगी। तो ओ सी ए है और ओ सी का अपोजिट एज क्या बन जाएगा, ए बी बन जाएगा। तो दो तो आपको सामने से देखने को दिख ही रहे हैं अपोजिट एज के बारे में, क्लियर है ना। बट आपको ये तीसरा वाला नहीं दिख रहा था, ओ बी का सी ए, वो इससे आपने देख लिया। ये भैया बेटा हमारे पास पेयर ऑफ अपोजिट एजेस है।
क्या कह रहे हैं कि भाई ये परपेंडिकुलर है, क्या है ये? परपेंडिकुलर है। तो एक काम करो, आप ओ को ओरिजिन मान लो और ओ के रिस्पेक्ट में ए का position vector A vector A assume कर लो, बी का वेक्टर बी एज्यूम कर लो, सी का वेक्टर सी एज्यूम कर लो। बोलो ठीक है। और ओ को हम क्या मान लेते हैं? ओरिजिन। सो हमारे पास तीनों वेक्टर की position vector. So so far we have considered here the position vector O equal to vector A, O B equal to vector B, O C equal to vector C. Now हमको परपेंडिकुलर दिखाना है तो A B, B minus A, B C, C minus A and C A, A minus C. देखो हमको करना क्या है बेटा, हमको ये मान के चलना है कि हम इसमें दो पेयर उठाएँगे और दो पेयर को लेकर के तीसरा पेयर प्रूफ कराएँगे। तो कोई दो पेयर उठाते हैं और दो पेयर को लेके हम तीसरा पेयर क्या करा देते हैं बेटा, प्रूफ करा देते हैं। तो हम पहला पेयर ले लेते हैं O A and B C, O A and B C. Question कह रहा कि, कि ओ ए और बी सी <clears throat> और ओ बी और सी ए जो हमारे सामने हमको दिख रहे हैं, है ना, ओ बी और सी ए, हमने दोनों को क्या मान लिया, दो परपेंडिकुलर है। और दो परपेंडिकुलर हमको क्या प्रूफ करना है, तीसरा वाला। तीसरा वाला कौन कौन सा हम प्रूफ करेंगे, ओ सी और ए बी, ओ सी और ए बी, ये हम प्रूफ कर देंगे। ओ सी और ए बी ये पेयर परपेंडिकुलर, ये हम प्रूफ कर देंगे दो पेयर को लेकर के। तो चलिए ओ ए बी सी ले लिया, ओ बी सी ए ले लिया, तो O A dot B C perpendicular, you know dot product equal to zero. So vector A dot C minus B equal to zero, बेटा खोल डालो इसको, तो A dot C A minus B equal to zero, equation number one, ये जेब में रखो अपने, पहली चीज काम की।
वन हाँ।
दूसरी चीज क्या बेटा, ओ बी सी ए से निकालने वाली, तो O B dot C equal to B dot A minus C equal to zero, तो B A minus B C equal to zero, बेटा दोनों को ले लिया, क्लियर। देखो बेटा इसमें ए सी है, इसमें ए बी है माइनस में, और इसमें ए बी है माइनस प्लस में बैठा हुआ है। यदि मैं दोनों को ऐड कर दूँगा तो ए बी ए बी क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो ऐड कर दिया मैंने। इधर से क्या बच गया, ए सी बच गया, इधर से बी सी बच गया, तो ऐड करने में A C minus B C equal to zero.
Zero
क्या मैं सी कॉमन ले सकता हूँ? बेशक ले सकता हूँ, सी वेक्टर कॉमन, तो बन जाएगा बी माइनस। <clears throat> अगर आप सी वेक्टर कॉमन लेंगे, अगर आप सी वेक्टर यदि यहाँ पे कॉमन ले लेंगे, तो यदि यहाँ पे सी वेक्टर कॉमन लेते हैं तो आपके पास बचेगा A minus B equal to कितना बेटा, जीरो।
zero
तो vector C dot A minus B equal to zero. आप माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर सकते हो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, जीरो है राइट साइड में, तो आपने माइनस साइन का मल्टीप्लाई कर दिया, तो vector C dot vector B minus vector A equal to कितना आएगा बेटा, जीरो।
zero
तो सी किसका पोजीशन वेक्टर था बेटा, ओ सी का, और बी माइनस ए, तो आपने पढ़ा फाइनल माइनस इनिशियल, तो बी है बी का पोजीशन वेक्टर, और उल्टा लिख दिया मैंने, ए बी बनेगा क्योंकि फाइनल माइनस इनिशियल जो पहले बाद में आता है, A B vector equal to कितना, जीरो। और यही आपको प्रूव करना था कि O C is perpendicular to A B.
A B हाँ।
Done. Okay बच्चों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तैयार है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर 46 है। ओके, और मिसलेनियस एक्सरसाइज 5 पेज नंबर 193 आपकी महाराष्ट्र बोर्ड की बुक में क्या कह रहा है, if four point A B C D जिनके position vector vector A vector B vector C vector D हैं वो कोप्लेनर है, तो शो करो कि ये वाला वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट प्लस ये वाला ट्रिपल प्रोडक्ट प्लस ये वाला ट्रिपल प्रोडक्ट इक्वल टू ये होगा। ठीक है भाई,
हाँ।
तो करने के तो इसको कई तरीके हैं, आप चाहें तो इसको अलग-अलग भी कर सकते हैं, A dot B cross C लेकर के, उससे भी आपके पास आने की संभावना है, बट बहुत आपको मैनुपुलेशन और बहुत मेहनत करनी पड़ेगी उसमें। आपको सिंपल तरीके से, क्योंकि इसको देख करके आपके पास में दिमाग में यही ख्याल आएगा कि क्यों ना हम इसको इस तरीके से कर दें जैसा मैं आपके सामने लिखना चाह रहा हूँ। देखिए आप स्क्रीन पे, आपको पहली चीज़ तो आपके मन में यही बनेगा कि सर इसको हमको इसको सीधा सीधा करना चाहिए, जैसे कैसे ये है, तो ये बन जाएगा बेटा A dot B cross C, ये बन जाएगा बेटा B dot C cross D. एक बार करके देख लेते हैं, कोई बुराई नहीं है। और vector C dot A cross D, ये देखिए। अच्छा एक चीज़ याद रखिए यहाँ पे कि point A, point B, point C और पॉइंट डी, ये चारों एक ही प्लेन में है। किसमें है?
एक ही प्लेन
एक ही प्लेन में है। मतलब इनसे बनने वाले जितने वेक्टर बनेंगे ना बेटा, वो सारे के सारे एक ही प्लेन में होंगे। अब इसके बाद आप क्या करोगे भाई, इसके बाद आप जो है डॉट प्रोडक्ट आपने यहाँ पे ला दिया है। <clears throat> अब इसके बाद तो ये खुलने से रहा, इसके बाद ये आपका खुलने की कोई चांसेस ही आपके पास में नहीं है, है ना। यहाँ पे इसके खुलने के कोई चांसेस नहीं है क्योंकि आपको इनकी वैल्यू भी नहीं पता है। तो अब यहाँ पर आके हम फंस जाएंगे, इसके आगे हमारी पेन चलना बंद हो जाएगी, क्योंकि ना हमें वेक्टर बी का मॉड पता, ना सी का मॉड पता, ना एंगल पता, भाई तो कैसे कर लोगे, कुछ नहीं कर सकते हो। तो इसको हमको दूसरे अप्रोच से करना पड़ेगा, वो अप्रोच हमने यहाँ पे शो करी है। देखिए आपको पता है कि चारों पॉइंट बेटा कोप्लेनर हैं, एक ए पॉइंट है, एक बी पॉइंट है, समझ लो ऐसा है, ये ए है, ये बी है, तो इससे बनने वाला वेक्टर बेटा इसी प्लेन में होगा और इस वेक्टर का नाम क्या होगा बेटा, बी माइनस वेक्टर ए।
हाँ।
ऐसे दूसरे दो वेक्टर बेटा इसी प्लेन में होंगे, सी माइनस ए भी इसी प्लेन में होगा और डी माइनस ए ए डी। मतलब हमने ए पॉइंट से तीन वेक्टर निकाल लिए, एक ए बी, एक ए सी और एक ए डी, और तीनों वेक्टर हमारे बेटा एक ही प्लेन में हैं। तो आपको पता है कि कोप्लेनर वेक्टर अगर होते हैं, तीन कोप्लेनर वेक्टर होते हैं, तो उनका स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट कितना होता है, जीरो।
ज़ीरो। हाँ।
क्योंकि स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट आपको जो होता है वो पैरेललोपाइप्ड का वॉल्यूम देता है। क्या देता है? पैरेललोपाइप्ड का।
वॉल्यूम।
हाँ, पैरेललोपाइप्ड का वॉल्यूम तभी आपको मिलेगा जब तीन वेक्टर दो प्लेन में चल जाए, मगर तीसरा तो भाई साहब नॉन कोप्लेनर हो, तभी तो आपको मिलेगा वॉल्यूम। अब यही बेचारा आकर के इसी प्लेन में गिर जाएगा तो वॉल्यूम कितना हो जाएगा, जीरो।
ज़ीरो।
तो यहाँ पर यही हाल हो रहे हैं कि तीनों के वॉल्यूम कितना मिल गया आपको, जीरो मिल गया, तीनों एक ही प्लेन में है। नाउ वैल्यू पुट कर दी बेटा, <clears throat> vector B minus A, C minus A, D minus A equal to zero. अब बस यहाँ से केवल आपकी मेहनत है, ठीक है ना। आओ ठीक है, यहाँ से हमको क्या करनी है, मजदूरी करनी है, ठीक है ना, कोई ब्रेन नहीं है, मजदूरी करेंगे। आ जाओ भाई, तो B B minus A dot C minus A D minus A, चलो खोल खाल डालो। सी का डी के साथ C cross D minus C cross A, ये माइनस बेटा, minus C cross A minus A cross D और ए क्रॉस ए। मन में लड्डू फूटा, ए क्रॉस ए की वैल्यू क्या होती है, जीरो, क्योंकि दो सेम वेक्टर का क्रॉस प्रोडक्ट कितना होता है बेटा, जीरो।
ज़ीरो
तो ये तो जीरो हो गया। फिर क्या बन गया, C cross D C cross A A cross D equal to zero. चलो अब बी के साथ पंगा भिड़ाओ भाई, तो बी सबके साथ जाएगा, तो B dot C cross D, B dot C cross A, B dot A cross D, A dot C cross D, A dot C cross A और ए ए डी। आपको याद होगा मैंने बताया था, अगर कोई वेक्टर, तीन वेक्टर सेम हो जाते हैं तो आंसर कितना है, दो वेक्टर सेम हो जाते हैं तो आंसर कितना आता है, जीरो। भाई साहब इसमें देखो ये, ये तो अलग है, ये अलग है, ये अलग है, ये मिल गया, बोलो क्या हो गया ये, जीरो, क्योंकि दो सेम मिल गए। ये मिल गया, ये भी कितना हो गया, जीरो। तो इनको टाटा बाय बोल देते हैं अपन, है ना। बाकी को हम लोग रख देते हैं, बाकी को हम लोग रख देते हैं। देखो बेटा क्या क्या है, बी सी डी, ये B C A minus B C A है ना। तो मैं तो डायरेक्टली रख रहा हूँ यहाँ पे आपके लिए, चलिए मैं रखता हूँ डायरेक्टली, बोलिए B C D, B C D, ठीक है बेटा, माइनस ये बी और फिर ये सी और फिर कितना बेटा ये ए, और फिर ये कितना है बेटा B A D minus B A D, ये हो गया।
हाँ B B
और फिर क्या है बेटा माइनस ए सी डी। चार वेक्टर हमारे पास यहाँ पे आ चुके हैं, आ चुके हैं, क्लियर है। हमें जो प्रूफ लेके आना है बेटा वो क्या लेके आना है, A B C plus B C D plus C A D equal to A B C. तो ए बी सी को हमको किनारे करना है, ए बी सी को हमको क्या करना है, किनारे करना है, किनारे लगाना है। ध्यान से देखो ए बी सी बेटा इसमें बैठा हुआ है, बैठा हुआ है ना। और मैंने आपको कहा था कि अगर ऑर्डर फॉलो कर रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है, उसमें ए बी सी को बी सी ए लिख सकते हो क्योंकि बी के बाद सी, सी के बाद ए, तो यही तो ए बी सी है, याद आ गया ना।
हाँ हाँ
तो बेटा हम क्या करेंगे, अगले स्टेप में हम इनको पकड़ के किनारे ले जाना चाहते हैं, तो बाकी को बैठे रहने दो बेटा, यहाँ पे बैठा हुआ है बी सी डी, बैठे रहने दो। इधर पे कौन बैठा हुआ है बेटा, माइनस बी ए डी। इधर पे कौन बैठा है बेटा, माइनस ए सी डी।
minus A
और बेटा बी सी ए को इधर ले जाओ तो प्लस बी सी ए हो जाएगा, और प्लस बी सी ए को लिख सकते हो आप ए बी सी, कोई बुराई नहीं है। अब देखिए बेटा जो आपको पार्ट बनाने हैं, पहला पार्ट आपको चाहिए है ए बी डी, क्या चाहिए है?
A B
A B D. आप देख रहे हो जस्ट आप इसको इधर ला रहे हो, इसको इधर ला रहे हो, ये नो? तो एक माइनस साइन हो जाएगा प्रोड्यूस, और इसको क्या कर देगा?
yes
प्लस कर देगा, कर देगा। तो लो भाई साहब ए बी डी किसमें चला गया?
हाँ
प्लस में चला गया। जब भी आप चीज़ें बदलते हो अंदर की तो माइनस की जगह क्या जाता है? प्लस आ जाएगा, या प्लस की जगह माइनस आ जाएगा। तो ये माइनस था, ये किसमें कन्वर्ट हो गया बेटा?
plus
plus में। बहुत बढ़िया। अगला आपको क्या लेके आना है बेटा? बी सी डी। तो ये तो खुद ही बैठा है प्लस साइन लेकर के बड़े मजे से, तो बी सी डी। बोलो जी क्लियर है ना?
yes
फिर अगला आपको क्या लाना है बेटा? सी ए डी। आप मेरी बात समझ चुके होगे, ये इधर जाएगा, ये इधर जाएगा, तो क्या प्रोड्यूस करेगा? एक माइनस साइन, और माइनस माइनस क्या बना देगा बेटा? प्लस। तो ये हो गया कितना? सी ए और यहाँ पे D equal to A B C.
A D
आप ध्यान से देखिए, क्या यही प्रूफ मांगा गया आपसे? A B D, A B D, B C D, B C D, C A D, C A D, A B C, A B C. हो गया भाई साहब, प्रूफ मिल गया आपको फुल मार्क्स। एनी प्रॉब्लम?
no
तो बच्चों ये क्वेश्चन था, ठीक है ना, प्योर मजदूरी लगाने वाला क्वेश्चन था, बहुत इजी क्वेश्चन है, मैं नहीं कहूँगा इसको टफ क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल इजी बोलना चाहिए। हाँ लेंदी जरूर कह सकते हो कि थोड़ी सी मेहनत लगेगी इसमें। तो ये वाला क्वेश्चन भी हमारा सक्सेसफुली हो गया 46, और ये बन चुका है आपके लिए होमवर्क। चलिए देखिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 41 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 41 मिसलेनियस एक्सरसाइज 5, ओके, महाराष्ट्र बोर्ड का book. Find the volume of the parallelepiped spanned by the diagonal of the three faces of a cube of side that meet at one vertex of the cube. कह रहा है कि एक आपके पास कोई क्यूब है, है ना, तो ये मैंने क्यूब नीचे बनाया है, पहले ऊपरी ऊपरी तौर पे समझ लो। ये आपके पास कोई क्यूब दे रखा है, आपको पता है क्यूब की ऑल साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, है ना। कह रहा है कि एक क्यूब है और आपको इसके तीन फेसेस में जो डायगोनल है, तीन फेसेस में क्या है जो डायगोनल है, जो कि किसी एक वर्टेक्स से डायगोनल निकल रहा है।
diagonal
तो मैं इस वर्टेक्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ, या इधर आप इस, इस वर्टेक्स को सिलेक्ट कर लो, इसको मैं अभी ओरिजिन मानने वाला हूँ। तो इससे निकालने वाले डायगोनल्स मैं आपको दिखाता हूँ। कनेक्टेड थ्री डायगोनल्स निकलेंगे। एक बेटा ये नीचे वाली फेस पे ये निकलेगा, बोलो यस और नो। ये जो नीचे आपकी फेस ज़मीन है इस पे एक डायगोनल ये निकलेगा, एक डायगोनल बेटा ऊपर वाली फेस पे भी निकलेगा, ये ऊपर वाला। अब ये दिख आपको ऐसा रहा, बट ये इस फेस में ऐसे आएगा, ठीक ना, है ना।
हाँ
और एक तीसरी फेस में बेटा डायगोनल आपका ये वाला निकलेगा, निकलेगा कि नहीं निकलेगा पीछे वाली फेस में, ऐसा।
हाँ
जैसे लैपटॉप की स्क्रीन है तो आ, आपके स्क्रीन में जिस तरह पावर बटन होता है तो पावर बटन से एक डायगोनल यूँ आएगा ऐसा आगे की तरफ, एक लैपटॉप की स्क्रीन में जाएगा। और अगर एक स्क्रीन यहाँ पे और भी होती है ना ऐसे में खड़े में, तो एक डायगोनल आपका जो है ऐसे भी जाता। मतलब और ओवरऑल आपको तीन डायगोनल निकालने हैं, और इन तीन डायगोनलों से बनने वाला क्या है, पैरेलल पाइप्ड। पैरेलल पाइप्ड आप जानते हो तीन उससे बनता है, एजेस से, है ना, और उसका वॉल्यूम निकालना है।
हाँ।
तो एक बार हमारे पास इन तीनों के वेक्टर्स आ जाएं तो फिर तो हम जानते हैं कैसे निकलता volume, box A B C, ये होता है इसके वॉल्यूम का तरीका, बॉक्स ए बी सी। चलिए तो अब मैं आपको डायग्राम समझाता हूँ, क्योंकि इसमें जो कुछ है डायग्राम है भाई साहब। तो ये देखिए आपके पास में एक क्यूब है और हर क्यूब की साइड कितनी होती है, ए। क्यूब की ऑल साइड्स क्या होती हैं, इक्वल ए। अब बेटा पहला वर्टेक्स हमने ओरिजिन मान लिया जीरो जीरो जीरो। तो अगर ओरिजिन से आप एक्स एक्सिस के डायरेक्शन में ए लेंथ चलोगे बेटा तो आपको ए कोऑर्डिनेट मिलेगा। एक्स में आपने ए चल दिया तो ए आपका वर्टेक्स क्या बन जाएगा, ए जीरो जीरो। बोलो बनेगा कि नहीं बनेगा?
हाँ।
अगर आप वाई एक्सिस के डायरेक्शन में ए चल जाओगे तो बेटा आपका कोऑर्डिनेट बन जाएगा zero A zero. Z axis में ऊपर चले जाओगे तो जीरो जीरो ए।
ज़ीरो हाँ ज़ीरो ज़ीरो हाँ।
क्लियर? यहाँ पर कौन सा प्लेन लग रहा है बेटा, एक्स वाई प्लेन। तो एक्स जिंदा है ए, वाई जिंदा है ए, बिकॉज यहाँ तक आप ए आ गए और फिर यहाँ तक भी आपने पैरेलल ए चल दिया। ये देखो ये पैरेलल है, है कि नहीं है? तो इसमें एक्स में भी ए, वाई में भी ए, बट जेड में कितना, जीरो, तो ए ए जीरो। सिमिलरली ऊपर यहाँ पे कौन सा प्लेन है, एक्स जेड प्लेन है, तो एक्स में ए, जेड में ए, वाई में कितना, जीरो।
ज़ीरो।
आप जानते भी हो एक्स जेड प्लेन का इक्वेशन होता है y equal to zero. X Z plane मैंने आपको पढ़ाया है। और फिर यहाँ पे कौन सा प्लेन आ गया बेटा, देखो आपके पास में वाई जेड प्लेन, तो वाई जेड में एक्स जीरो होगा, ये ए और ये ए, यहाँ गंदा ना हो इसलिए मैंने यहाँ लिख दिया, लिख दिया।
हाँ।
अब बेटा आपको लेने हैं तीन डायगोनल। क्या लेने हैं, तीन डायगोनल, एक ही पॉइंट से जाते हो।
डायगोनल।
तो बेटा एक डायगोनल आपका देखो ये वाला बन रहा है ओ एल, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
हाँ।
एक आपको दिख रहा है बेटा ओ एन, दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है?
हाँ।
और एक पीछे वाली फेस में जाएगा बेटा ओ एम, जाएगा कि नहीं जाएगा?
ओ एम।
तो we have the three, three diagonal passing through the, uh, same point, okay, on faces is O N O L और क्या है बेटा ओ एम है।
हाँ।
बोलो है कि नहीं है? तो तीन डायगोनल हमारे पास मिल गए।
हाँ।
अब तीन डायगोनल के हमने वेक्टर निकाल लिए भाई साहब। ओ एन का वेक्टर क्या बनेगा, देखो फाइनल माइनस इनिशियल, तो A I cap plus A J cap, और ये तो जीरो हो गया तो बचा ही नहीं, मतलब A I cap plus A J cap. अगला भी बेटा कितना बन गया, A J cap plus A K cap, और ये कितना बन गया, A I cap plus A K cap.
हाँ। ठीक है।
अब हमको क्या चाहिए है, इनका हमको चाहिए है वॉल्यूम। तो यू नो वॉल्यूम निकालने का तरीका ये होता है, ओके, स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट। तो पहले वाले में देखिए आई और जे के तो कंपोनेंट है बट के के नहीं है, तो ए ए ज़ीरो, ये ज़ीरो ए ए और ये क्या हो जाएगा ए ज़ीरो ए। चलो तो डिटर्मिनेंट से ओपन कर दो और आंसर आपकी जेब में। तो आंसर कितना आ गया बेटा, two A cubic units, two A cubic Units.
unit.
बोलिए क्लियर है बच्चों?
हाँ।
ओके देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the value of A so that the volume of the parallelepiped formed by, ये हैट लिख दिया है बेटा <laughs> बहुत जल्दी थी इसको, इसने हैट लिख दिया या टाइम था इसके पास। तो हैट आई कैप मतलब बेटा ये आई कैप है, हैट यानी बड़ी वाली टोपी आप जानते हो ना, तो उसने हैट लगा दिया है आई, आई हैट के नाम पे। तो मैं आपको इसको पूरा पूरा सही करके देता हूँ। Actually this is hat I यानी I cap plus A hat J cap मतलब कि ए जे कैप दूसरा, और प्लस हैट के कैप यानी कि के कैप, ठीक है।
पहला वेक्टर हो गया। दूसरा वेक्टर जो आपके पास बन रहा है वो बन रहा है hat j cap plus A hat k cap, मतलब आई कैप है ही नहीं तो आप इसको ज़ीरो आई कैप लिख सकते हो। हैट जे कैप यानी कि प्योरली जे कैप और ए हैट के कैप यानी कि ए के कैप। और लास्ट वेक्टर है ए हैट आई कैप यानी कि A I cap plus hat k cap, मतलब जे कैप है नहीं और A hat sorry only k cap है ना ये, तो यहाँ पे केवल हम के कैप रख देते हैं। तो बेटा ये तीन वेक्टर हैं। अब ये कह रहा है कि तीन vector find the value of A, A की वैल्यू फाइंड करो जिससे कि बनने वाला पैरेललोपिपेड का वॉल्यूम क्या हो, मिनिमम हो। पैरेललोपिपेड का वॉल्यूम क्या हो, मिनिमम हो। तो इसको अपन ने ले लिया, ये वेक्टर पी है, ये वेक्टर क्यू है और ये वेक्टर क्या है, आर है। तो आपको पता है कि जो वॉल्यूम होता है तीन कंसेक्यूटिव एडजेसेंट वेक्टर से बनने वाला वो होता है P Q R. A B C इसलिए नहीं ले सकता क्योंकि क्वेश्चन में ए बी सी बैठा हुआ है। ये देख लीजिए। अब बेटा आपने इसको सॉल्व कर लिया और ये आपके पास वॉल्यूम आ गया। क्या आ गया आपके पास ये वॉल्यूम, ठीक है ना।
Volume
ये आपके पास वॉल्यूम आ गया है in the terms of A. यहां तक ये क्वेश्चन आपका थ्री डी का है। अब इसके बाद ये क्वेश्चन बन गया है डेरिवेटिव का। किसका क्वेश्चन बन गया बेटा, डेरिवेटिव का। क्या कहना है इनका भाई साहब का? इनका कहना है कि ए की किस वैल्यू के लिए वॉल्यूम क्या होगा, मिनिमम होगा। मतलब हमको बेटा वी ए को मिनिमाइज करना है, वॉल्यूम को क्या करना है, मिनिमाइज करना है, है ना।
minimum
अच्छा एक चीज ये देखो, पूछा है ए की किस वैल्यू के लिए, मिनिमम वॉल्यूम नहीं पूछा है, है ना। Find the value of A, A की वैल्यू बताओ जिसके लिए क्या होगा, ये मिनिमम होगा। मतलब आपको ए की वो वैल्यू बतानी है जिसके लिए ये वॉल्यूम आपको क्या मिले, मिनिमम मिले।
minimum
आपको ए की ये वैल्यू बतानी है, ठीक है। मतलब आपको इसको क्या करना है, इस फंक्शन को मिनिमाइज करना है। अब मैं आपको मिनिमाइज करने का रूल बता रहा हूं, है ना। बेटा मैथमेटिक्स में कभी भी कोई फंक्शन या तो मैक्सिमा होता है या मिनिमम होता है। जैसे मान लो ये कोई फंक्शन है तो मैक्सिमा या मिनिमा तब होता है बेटा जब या तो ये मिनिमा की कंडीशन है और ये मैक्सिमा की कंडीशन है, और दोनों कंडीशन में मान लो ये y equal to F x का ग्राफ है, मतलब ये y एक्सेस है और ये x एक्सेस है, ठीक है ना। तो ये क्या हो रहा है बेटा, ये क्या जोन है, ये कांस्टेंट स्लोप का जोन, मतलब इस पॉइंट पर आपका स्लोप कितना होगा, जीरो होगा, मतलब डेरिवेटिव कितना होगा, जीरो। यस, मतलब मैक्सिमम मिनिमम आपको तब मिलते हैं जब आपका क्या होता है बेटा, एक्सट्रीम पॉइंट, क्रिटिकल पॉइंट कहते हैं, एक्सट्रीम पॉइंट कहते हैं, है ना। ये आपका स्लोप जीरो होता है। क्या होता है, स्लोप जीरो होता है, आपके फंक्शन का स्लोप जीरो होगा तभी आपको मैक्सिमा या मिनिमम मिलेंगे।
zero
अब दोनों चीजें हो सकती हैं स्लोप जीरो में, हो सकता है मैक्सिमा हो या हो सकता है मिनिमा हो, ठीक है ना।
minimum हाँ
तो अब हम पहचानेंगे भी कि भाई वो मैक्सिमा है या पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है या पॉइंट ऑफ मिनिमा है।
minimum
आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हम स्लोप जीरो कर लेते हैं, तो लिख देते हैं हमारे पास फंक्शन एक्चुअली क्या बन रहा है। सबसे पहले फंक्शन हमारे पास बन रहा है v इसको in the terms of a लिख दो या वी, वी है कितना है, one plus a cube minus a. तो जैसे y और x का फंक्शन होता है वैसे यहाँ पे v और a का फंक्शन है। अब हम क्या करते हैं बेटा, d v by d a कर देते हैं, मतलब a के टर्म्स में इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। जैसे d by d x करते थे तो इसको तो ये तो हो गया जीरो, ये हो गया कितना थ्री ए स्क्वायर और माइनस वन।
हाँ। टू ए हाँ three square.
वाह भाई, मतलब इसकी वैल्यू हमारे पास आ गई three a square minus one. अब देखिए हम जानते हैं फॉर मैक्सिमा और मिनिमा जो डेरिवेटिव टर्म आया है d v by d a वो किसके इक्वल होता है बेटा, जीरो के इक्वल, क्योंकि जो d v by d a होता है एक्चुअली वो स्लोप होता है। क्या होता है बेटा, Slope.
Slope.
और अगर कोई लाइन एक्स एक्सेस के पैरेलल है तो उसका स्लोप कितना हो जाएगा, जीरो। तो ये स्लोप है। सो फॉर मैक्सिमम और minimum value the slope should be equal to zero. तो बेटा स्लोप को जीरो के इक्वल मैंने कर दिया, मतलब three a square minus one equal to zero. आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो three a square equal to one यानी a equal to plus minus one by root three. अब दो दावेदार है भाई साहब, दो दावेदार आपके पास में हैं, एक प्लस <clears throat> एक plus one by root three और एक minus one by root three. एक plus one by root three है और एक minus one by root three है। अब आपको पता लगाना है कि इसमें से किस वैल्यू पर आपको वॉल्यूम, अ, जो होगा वो क्या मिलेगा, मिनिमा मिलेगा। तो अब इसके लिए पता लगाने के लिए बेटा आपका जो टेस्ट होता है उसको हम बोलते हैं डबल डेरिवेटिव टेस्ट। क्या बोलते हैं बेटा, Clear?
Double derivative test.
तो आपके पास जो टेस्ट हुआ करता है वो डबल डेरिवेटिव टेस्ट होता है। मैं आपको थोड़ा सा डबल डेरिवेटिव टेस्ट के बारे में बता देता हूं। देखिए बेटा, जैसे आपने एफ डैश एक्स जो है, एक सेकेंड ये लीजिए, तो आपने किया क्या बेटा, आपने जो है आपने एफ डैश एक्स को जीरो किया। एफ डैश एक्स को जीरो करने के बाद सपोज आपके पास आ गया x equal to alpha, x equal to alpha.
Alpha.
ये वो सस्पेक्टेड पॉइंट है जिसपे फंक्शन मैक्सिमा दे सकता है या मिनिमा दे सकता है। अभी ये चेकिंग नहीं हुई है कि ये जो है ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है या ये जो है ये पॉइंट ऑफ Minima है, अभी हमको नहीं पता है।
Minimum.
तो कैसे पता करेंगे? अब इसके लिए यूज होता है डीडीटी, डबल डेरिवेटिव टेस्ट। क्या यूज होता है?
Double derivative.
आप एफ डबल डैश एक्स निकालो, एफ डबल डैश एक्स निकालो और एक्स की जगह पे इस अल्फा को एक्स को खिला दो, मतलब एक्स के प्लेस पे क्या पुट कर दो, अल्फा।
X. Alpha.
अब देखिए भाई साहब, अब अल्फा खिलाने पर या तो ये पॉजिटिव वैल्यू देगा और या ये नेगेटिव वैल्यू देगा। अगर पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है it means x equal to alpha is point of minima. उल्टा चल रहा है भाई साहब, मतलब यदि अगर आपको ये पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है तो x equal to alpha पर क्या देगा? पॉइंट ऑफ, और अगर निगेटिव वैल्यू इसने प्रोड्यूस करके दे दी, ओके, तो x equal to alpha पर क्या मिलेगा आपको?
Minimum. Maximum.
Point of maxima. क्या मिलेगा? Point of Maxima.
Maximum.
Negative पर मैक्सिमा, पॉजिटिव पर मिनिमा। तो आइए देखते हैं अब हमारे पास क्या है बेटा, डबल डेरिवेटिव निकालेंगे हम इसका। तो d two v by D A square ऐसे ही शो करते हैं बेटा डबल डेरिवेटिव को, या एक काम कर लीजिए, इसको आप we dash ए बोल सकते हो क्योंकि यहाँ पे, वॉल्यूम का फंक्शन ए के टर्म्स में है, और इसको क्या बोल सकते हो आप, इसको वी डबल डैश ए बोल सकते हो, डबल डेरिवेटिव। तो आपके पास v dash A, V A कितना आया था बेटा, थ्री ए स्क्वायर आया था, आया था कि नहीं आया था?
हाँ।
Three A square minus one. तो इसका डबल डेरिवेटिव करोगे तो कितना आ जाएगा भाई साहब, सिक्स ए। क्या आना चाहिए, six ए।
Six yes.
बोलो यस और नो। अब आपको क्या करना है, वॉल्यूम मिनिमाइज करना है। वॉल्यूम क्या करना है, Minimum.
Minimal.
अब आपके पास दो पॉइंट आए हैं, एक plus one by root three, एक minus one by root three. तो अब आप देखिए वी डबल डैश ए की वैल्यू आप इन दोनों पॉइंट पे निकालते हैं। तो वी डबल डैश ए, दो वैल्यूज हैं आपके पास में, a equal to plus one by root three और a equal to minus one by root three. और भाई साहब वी डबल डैश ए की वैल्यू कितनी आई है, I think six ए आई ना, वाह बहुत प्यारा सा फंक्शन है सिक्स ए। तो साफ साफ दिख रहा है बेटा कि आप यदि a one by root three रखेंगे तो यहाँ पे वी डबल डैश ए जो आएगा, सिक्स भी पॉजिटिव है, ए भी पॉजिटिव है, तो क्या आएगा बेटा, आपको चिन्ह से मतलब है, क्या आएगा, पॉजिटिव।
Positive.
और जब भी डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव आता है तो वॉल्यूम क्या होता है, मिनिमम। क्या होता है, Volume.
Minimum.
मतलब यहाँ पे जो वॉल्यूम आपको मिलेगा, volume at a equal to one by root three, वो कैसा मिलेगा बेटा, मिनिमम मिलेगा। कैसा मिलेगा, मिनिमम। क्लियर हो गया?
हाँ।
यस। तो यहाँ पे अब इसको स-, मतलब आपको मेन चीज साइन निकालना है। अब यहाँ पे जैसे इन्होंने सॉल्व कर दिया two by root three, useless, कोई मतलब ही नहीं है भाई, है ना। मतलब हमारा वॉल्यूम मिनिमम कहाँ पे मिल रहा है, a equal to one by root three, ये हमारा आंसर आ चुका है यहीं पर। अब ये दू-, दूसरा निकाल रहे हैं, यहाँ पे तो आपको मैक्सिमम मिलेगा, अ, यहाँ पर तो आपको मैक्सिमम मिलेगा क्योंकि यहाँ पे मा-, अ, minus two root three less than क्या है, जीरो है, लेस देन क्या है, जीरो है। लेस देन जीरो पर निगेटिव आ रहा है मतलब आपका, तो ओ ओ ओ ओ गलत लिख दिया यहाँ पे भाई साहब ने, क्या होना चाहिए बोलो, यहाँ पे Maximum होना चाहिए, क्योंकि डबल डेरिवेटिव अगर नेगेटिव होता है किसी पॉइंट पे तो उस पॉइंट पर आपको फंक्शन की वैल्यू क्या मिलती है, मैक्सिमम।
Maximum. Maximum.
तो नेगेटिव वैल्यू रखोगे तो आपको आंसर नेगेटिव आ रहा है, इसलिए मैक्सिमम दे देगा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हुआ, a equal to one by root three, मतलब ए की इस वैल्यू पर हमारा वॉल्यूम जो होगा क्या मिलेगा, मिनिमम मिलेगा।
One by
क्या मिलेगा?
मिनिमम।
मिनिमम मिलेगा। अगर क्वेश्चन कहता कि मुझे मिनिमम वॉल्यूम निकाल के बताओ क्या है, तो आपको फिर यहाँ पे वन बाई रूट थ्री की वैल्यू यहाँ रखनी पड़ती। बट फिलहाल क्वेश्चन ने मिनिमम वॉल्यूम नहीं पूछा है, क्वेश्चन ने केवल ये पूछा किस पॉइंट पे होगा ए का, तो ए का हमने आपको पॉइंट दे दिया था।
हाँ।
फिलहाल जैसे अल्फा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आपको एक्चुअली रियल टाइम क्वेश्चन में ए की वैल्यू मिलेगी कितनी, वन बाई रूट थ्री। समझ में आ गया ना। इस पर आपका वॉल्यूम क्या होगा, मिनिमम, और minus one by root three पर क्या होगा, मैक्सिमम।
मैक्सिमम।
दोनों चीज़ें आपको दे दिया है फंक्शन, मिनिमम भी दे दिया मैक्सिमम भी दे दिया, बट हमारा काम किससे पड़ रहा है इस समय, मिनिमम से। समझ गए ना। सो हमको एक ही वैल्यू निकालनी थी जिस पे वॉल्यूम मिनिमम होगा। तो हम देखेंगे डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव किस पे हो रहा है, तो डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव किस पे हो रहा है, इस पे हो रहा है, ठीक है ना। यदि इसकी मैं बात करूं तो double derivative A V double dash A, तो ध्यान से देखो भाई six into minus one by root three, तो कितना आ जाएगा, minus six by root three, जो कि क्या है, नेगेटिव है, जो कि क्या है, नेगेटिव है।
नेगेटिव।
और जब भी डबल डेरिवेटिव नेगेटिव होता है तो कौन सी कंडीशन होती है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। कौन सी कंडीशन होती है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा।
मैक्सिमम।
तो ये कंडीशन ऑफ मैक्सिमा है, और कंडीशन ऑफ मैक्सिमा मतलब आपको मैक्सिमा वॉल्यूम मिलेगा, मतलब ए की जो मैक्सिमम वैल्यू है, ए की जो मैक्सिमम कंडीशन पर जो वैल्यू मिलेगी वो है minus one by root three. इस पर आपको वॉल्यूम मैक्स मिलेगा, ठीक है, यस।
हाँ।
एनीवे, तो चलिए ये कंसेप्ट हमारे यहाँ पे पूरा हो जाता है, इसके साथ ही हमारा ये क्वेश्चन भी यहाँ पे फिनिश हो गया। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे आप सभी का स्वागत है। क्वेश्चन नंबर 36 हमारा मिसलेनियस एक्सरसाइज का। देखिए क्या कहा जा रहा है क्वेश्चन नंबर 36 में। क्वेश्चन नंबर 36 में कहा रहा है suppose vector A is not equal to zero. भाई साहब यहाँ पे जीरो दे दिया है और बुक में नॉट इक्वल टू जीरो है, तो मैं किसको सही मानूं, ये भी बड़ी परेशानी है मेरे साथ में। Vector A is not equal to zero लेके मैं चल रहा हूँ, ठीक है ना। Vector A is not equal to zero, clear. And A dot B equal to A dot C, is B equal to C. कह रहा है कि क्या बी सी के इक्वल होगा, क्या बी सी के इक्वल हमेशा होगा if vector A is not equal to zero. यार समझ में नहीं आ रहा कि क्वेश्चन में यहाँ पे not equal to equal to zero लेके किया है, बट बुक में नॉट इक्वल टू जीरो। चलिए करते हैं। तो पहले सीन में मैं ये मान के चलता हूँ कि अपना vector A not equal to zero है, ठीक है।
हाँ।
तो हमारे पास सीन क्या दिया गया है, vector A dot C is equal to vector, A dot B था यहाँ पे, खैर कोई फर्क नहीं पड़ता उल्टा सीधा लिखने से। चलिए, तो गिवन है हमको A dot B equal to A dot C, A dot C. तो कह रहा है कि क्या बी इक्वल टू सी होना जरूरी है, देखते हैं। तो vector A dot B minus A dot C equal to zero हो जाएगा। अब now A dot B minus C equal to zero, clear है।
हाँ।
अब देखिए ध्यान से, आपको कह रखा है कि vector A vector A zero के इक्वल नहीं है, वेक्टर ए ज़ीरो के इक्वल नहीं है, है ना, मतलब ये वाली चीज़ ज़ीरो के इक्वल नहीं है।
नहीं है।
अब दोनों का डॉट प्रोडक्ट ज़ीरो होने के लिए एक चीज़ तो ये भी हो सकती है कि या तो ये ज़ीरो हो जाए, बोलिए ऐसा नो, अगर ये ज़ीरो के इक्वल नहीं है तो ये चीज़ ज़ीरो चल सकती है।
हाँ।
मतलब दोनों के ज़ीरो होने के लिए पहली चीज़ vector B minus vector C क्या प्रोड्यूस कर दे, ज़ीरो वेक्टर, यस और नो। तो यानी कि vector B equal to vector C, तो एक चॉइस तो है, बट एक और चॉइस है।
हाँ।
एक और चॉइस क्या है, आपको पता है कि दो वेक्टर का डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है जब दोनों वेक्टर एक दूसरे क्या होते हैं, परपेंडिकुलर क्या होते हैं। तो इस तरीके से अगर b माइनस सी यहाँ चला जाए और वेक्टर ए यहाँ चला जाए तो इस केस में भी दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, जीरो।
ज़ीरो।
तो क्या ये अकेले सफिशिएंट कंडीशन कही जा सकती है? नो, नहीं कही जा सकती है। क्लियर हो गया ना,
हाँ।
ठीक है ना, मतलब दोनों इक्वल नहीं है तब भी आंसर कितना आ जाएगा, जीरो। अब इन लोगों ने इस क्वेश्चन को लॉजिक से किया है। किससे किया है बेटा? लॉजिक से। इनका कहना है कि हम एक काम करते हैं, तीन वेक्टर हैं, हम ए को मान लेते हैं आई कैप, ए को क्या मान लेते हैं, आई कैप, बी को इस बार हम जे कैप मान लेते हैं और सी को मान लेते हैं के कैप। सी को क्या मान लेते हैं, बिल्कुल सही है।
के के
हमने ए को मान लिया आई कैप, बी को मान लिया जे कैप और सी को मान लिया क्या, के कैप।
के
अब A dot B I cap dot J cap equal to A dot C I cap dot K cap, बिल्कुल होता भी है। I cap dot J cap कितना होता है, जीरो, और I cap dot K cap कितना होता है, जीरो।
ज़ीरो।
मतलब दोनों की वैल्यू क्या है आपस में, इक्वल है देखा जाए तो, मतलब ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, दोनों के डॉट प्रोडक्ट क्या है, इक्वल है।
हाँ।
बट क्या पूछा है कि क्या बी और सी इक्वल हैं, तो ध्यान से देखो क्या जे कैप और के कैप इक्वल होते हैं कि नहीं होते हैं, नहीं होते। मतलब लॉजिकली देखा जाए तो यहाँ पे बी और सी इक्वल नहीं होंगे। क्लियर हो गया, तो बी और सी यहाँ पे इक्वल नहीं होंगे। तो लॉजिक सेट कर दिया कि आप ए और जे, ए और आई कैप और जे कैप करके देख लो, ठीक है ना, ये इक्वल नहीं होंगे। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, B is not equal to C. यहाँ से मैंने बता दिया आपको फुल मेथड और ये लॉजिक है। चलिए, तो लॉजिक से जल्दी हो जाएगा क्वेश्चन। अब आगे देखिए, क्वेश्चन कह रहा है A cross B equal to A cross C, then is B equal to C. कह रहा है कि ए क्रॉस बी जो है वो ए क्रॉस सी के इक्वल है, तो क्या बी जो वेक्टर होगा वो सी के इक्वल है? हम्म, देख लेते हैं। तो क्या मान लिया हमने, A equal to zero vector, A equal to, अब देखिए जीरो वेक्टर के साथ आप चाहे आई का मल्टीप्लाई करो या ज़ीरो वेक्टर के साथ आप चाहे जे का मल्टीप्लाई करो, आंसर कितना आता है भाई साहब?
ज़ीरो। ज़ीरो
ज़ीरो वेक्टर ही आना है। अब देखिए यहाँ पे ए तो सेम हो गया, ये ए का रोल प्ले कर रहा है, बोलो हाँ है ना, और ये बी का और ये सी का रोल प्ले कर रहा है।
हाँ
तो क्या ध्यान से देखिए, क्या बी और सी इक्वल हैं कि नॉट इक्वल हैं? नॉट इक्वल, तो कोई जरूरी नहीं है।
नहीं
ओके, तो आंसर आ गया B is not equal to C, B is not equal to C. Third question, suppose if A is equal to zero, then third question क्या बोला गया है, A dot B equal to A dot C and A cross B equal to A cross C, A cross B equal to, then क्या बी सी के इक्वल होगा? तो फिर से हमने ए को जीरो के इक्वल मान लिया, बी ले लिया आई कैप, सी ले लिया कितना जे कैप, ठीक है ना। तो A dot B equal to A dot C, जब इसमें ए में जीरो बैठा हुआ है तो पहले का आंसर कितना आएगा, जीरो आएगा, और A cross B equal to A cross C तब भी कितना आएगा, जीरो आएगा। बट बी वेक्टर किसका काम कर रहा है, आई कैप का, और सी वेक्टर किसका काम कर रहा है, जे कैप का। तो क्या दोनों इक्वल हैं? नहीं है इक्वल, तो इसका मतलब ये इक्वल नहीं होंगे। तो तीनों के आंसर हैं नॉट इक्वल, तीनों के आंसर क्या है, नॉट इक्वल।
not
और बेस्ट है इसको लॉजिक मेथड से आप करिए, जैसे यहाँ पे किया गया है, I cap K cap J cap के एग्जाम्पल्स लेकर के आप इसको कर लीजिए, ठीक है ना। मुझे यही लग रहा है कि यहाँ पे बेटा नॉट इक्वल टू जीरो नहीं होगा, यहाँ पे इक्वल टू जीरो होना चाहिए। क्या होना चाहिए?
equal to zero.
क्लियर? क्वेश्चन में मिसप्रिंट लग रही, बुक के क्वेश्चन में ये सही लग रहा मुझे, इक्वल टू जीरो। डन।
हाँ।